Savarkar गद्दार है, Savarkar देशद्रोही है, Savarkar ने अंग्रेजों की चाकरी की, Savarkar ने माफी मांगी थी। नमस्कार, स्वागत है आपका टीएफआई पर, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल। और मैं अनिमेश पांडे आपको अवगत कराऊंगा कि कैसे भाजपा ने न केवल स्वातंत्र्य वीर विनायक दामोदर Savarkar को उनका उचित सम्मान वापस दिलाने की ठान ली है, अपितु एक कदम से संपूर्ण वामपंथी बिरादरी में त्राहिमाम मचाने का प्रबंध कराया है। तो अविलंब आरंभ करते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार के सांस्कृतिक मंत्रालय ने एक महत्वपूर्ण जर्नल प्रकाशित किया है। Gandhi स्मृति और दर्शन स्मृति द्वारा प्रकाशित एक मासिक पत्रिका अंतिम जन्म का नवीनतम अंक विनायक दामोदर Savarkar को समर्पित है। इस अंक की प्रस्तावना में उनके कद को ऐतिहासिक बताते हुए महात्मा Gandhi से तुलना की गई है। ये विभाग संस्कृति मंत्रालय के अधीन कार्य करता है और इसके अध्यक्ष स्वयं भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। इसी बीच इस पत्रिका के अंतर्गत जीएसडीएस के उपाध्यक्ष और भाजपा नेता विजय गोयल द्वारा Savarkar के महान देशभक्त होने पर प्रस्तावना में बताया गया, यह दुखद है कि जिन्होंने स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जेल में एक दिन भी नहीं बिताया और समाज के लिए योगदान नहीं दिया है, वे Savarkar जैसे देशभक्त की आलोचना करते हैं। Savarkar का इतिहास में स्थान और स्वतंत्रता आंदोलन में उनका सम्मान महात्मा Gandhi से कम नहीं है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
परंतु बात यहीं पर नहीं रुकती। गोयल ने लिखा कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि उनकी योगदान के बावजूद Savarkar को कई वर्षों तक स्वतंत्रता के इतिहास में उनका उचित स्थान नहीं मिला। जीएसडीएस के अधिकारियों ने कहा कि जून का अंक 28 मई को Savarkar की जयंती के अवसर पर उन्हें समर्पित किया गया था। जीएसडीएस स्वतंत्रता सेनानियों को स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूरे होने पर पत्रिका के आगामी अंक समर्पित करना जारी रखेगा। अब विनायक दामोदर Savarkar ने ऐसा क्या किया था कि देश के इतने महत्वपूर्ण स्वतंत्रता सेनानियों में से एक होने पर भी उन्हें ना तो देश के स्वतंत्रता आंदोलन में उनका उचित स्थान मिला और ना ही उन्हें कभी उनका उचित सम्मान मिला। कारण स्पष्ट था, तुष्टिकरण की कुत्सित राजनीति के प्रति उनका निरंतर विरोध और सनातन धर्म के प्रति उनका अटूट समर्पण। ये दोनों ही गुण उनमें प्रारंभ से थे और उन्हें ना तो अंग्रेज तोड़ पाए, ना कांग्रेस और ना ही कोई अन्य। जो कांग्रेस आज उन्हें उलाहने देने से पीछे नहीं हटती, उन्हें यह बताने में सांप सूंघ जाता है कि इनके समर्थकों में मोतीलाल नेहरू से लेके व्लादिमीर लेनिन जैसे लोग भी थे और स्वयं सुभाष चंद्र बोस जैसे लोग इनके अनुरोध पर बंगाल में अपने आंदोलन को उग्र करने तक उतर आए, ताकि वह किसी भी तरह अंग्रेजों को धता बता भारत के बाहर से समर्थन जुटाते हुए भारत के स्वतंत्रता संग्राम की ज्योति अक्षुण्ण रख सके।
शाबाश
परंतु आपको क्या प्रतीत होता है, यह बस अभी प्रारंभ हुआ है? इसकी नींव तो 2021 में ही पड़ चुकी थी। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने पिछले वर्ष 23 अगस्त से लेकर 29 अगस्त तक आजादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में एक प्रतिष्ठित सप्ताह मनाया। मंत्रालय की विभिन्न मीडिया इकाइयों ने इस अवसर पर विभिन्न गतिविधियों की योजना बनाई। इसी के अंतर्गत आजादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत एक पोस्टर को भी लॉन्च किया गया था। इस पोस्टर में स्वतंत्रता सेनानियों के साथ पहली बार उस पराक्रमी सेनानी को वो स्वीकृति दी गई जिसके लिए न जाने कितने दशकों से राष्ट्रवादी संगठन विभिन्न माध्यमों से मांग कर रहे थे। तो इसमें दिक्कत किस बात की थी? राष्ट्र प्रेमियों और Savarkar के अनुयायियों को सम्मान प्रदान करने के लिए आजादी का अमृत महोत्सव के पोस्टर में वीर Savarkar की तस्वीर को रखा गया और उसमें से जवाहरलाल नेहरू को हटा दिया गया था। और आप जानते ही है कि फिर लिबरलों का हाल क्या होता।
मेरा तो इतना लाइफ खराब हो गया है, इतना लाइफ खराब हो गया है मेरा।
परंतु ये तो कुछ भी नहीं है। अब से कुछ समय बाद महेश मांजरेकर के निर्देशन में स्वतंत्र वीर Savarkar फिल्म आने वाली है, जिसमें रणदीप हुड्डा अमर वीर क्रांतिकारी की भूमिका को आत्मसात करते दिखेंगे। अब वे इस भूमिका के साथ कितना न्याय करेंगे ये तो आने वाला समय ही बताएगा, परंतु अब देश उस नायक को उनका उचित सम्मान दे रहा है जिनके साथ इतिहास ने संपूर्ण न्याय नहीं किया था। अब सोचिए, अगर सरकार की कृपा दृष्टि नाथूराम गोडसे पर पड़ी तो?
अरे मैया, देख लियो।